आपको सभी को Chhayansh की ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, थोड़ी सी लंबी भी होगी कंपेरेटिवली अदर क्लास के। चक्रवृद्धि ब्याज को इस क्लास में ना कि हम शुरुआत करेंगे बल्कि हमेशा हमेशा के लिए उसका डी एंड कर देंगे, खत्म कर देंगे चक्रवृद्धि ब्याज को। तो अगर आप मेरे से पढ़ चुके हैं तो आपको पता होगा चक्रवृद्धि ब्याज में किस तरह से पढ़ाता हूँ। काफी सारे लोग कहते हैं कि बीपी तुम्हें थोड़ा ठीक ठाक चक्रवृद्धि ब्याज पढ़ा लेते हैं। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो उम्मीद यही है कि आप इस समय बिल्कुल कॉपी किताब लेकर बैठ जाएंगे और एकदम साउंड वाउंड सबको अलग करके बिल्कुल, इसलिए सुबह सुबह से ये क्लास लाए हैं, बढ़िया तरीके से आप पढ़ो। मुश्किल से एक आध घंटे की ये क्लास है, पता भी नहीं चलेगा कब निकल गया, बस ध्यान से देखते रहना अगर पहली बार पढ़ रहे हो। और जो बच्चे पढ़ चुके हैं एक बार रिवाइज कर लो, क्योंकि इस समय वैकेंसी पास है और हम नहीं आपके पास, तो आप जरूर पढ़ लें इस मोबाइल के माध्यम से। क्लियर है? जिस पर भी आप देख रहे होंगे, बड़े बड़े लोग लैपटॉप पर भी हो सकता है देख रहे हो। क्लियर है? चलिए, तो अब क्लास किस तरह से होगी? क्लास बिल्कुल सिंपली तरीके से होगी। सबसे पहले हम वार्षिक दर से सिखाएंगे, पूरा पूरा कंसेप्ट कोशिश करेंगे आपको सेट कर जाए कि एटलीस्ट चक्रवृद्धि ब्याज इस दुनिया में आया तो आया क्यों। मेरा काम है पढ़ाना और आपका भी काम है बैठे बैठे कुछ ना कुछ करना। मैं फ्री पढ़ा रहा हूं तो आप भी कुछ किया कीजिए, शेयर कर दीजिए इस वीडियो को जिस भी एजुकेशन ग्रुप जिस भी एजुकेशन ग्रुप पर जुड़े हैं। गुड मॉर्निंग आप सभी को, नमस्कार। तो जिस भी एजुकेशन ग्रुप पर आप जुड़े हैं, जो भी आपके दोस्त चक्रवृद्धि ब्याज से लेकर परेशान हैं, आप उन सबको ये लिंक शेयर कर दीजिए। चक्रवृद्धि ब्याज पर चर्चा करने वाले हैं तो सबसे पहले आप समझो ब्याज, ब्याज क्या है। ब्याज के बाद आपको समझना पड़ेगा साधारण ब्याज, और साधारण ब्याज के बाद मैं आपको बता रहा हूं चक्रवृद्धि ब्याज। तो समझो ब्याज क्या है। तो भैया ब्याज क्या होता है? जब कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति को पैसों के उपयोग के बदले, जब कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति को पैसों के उपयोग के बदले जो किराया देता है, जो किराया देता है वह क्या कहलाता है? ब्याज। वह क्या कहलाता है? ब्याज। तो फिर साधारण ब्याज क्या कहलाएगा? साधारण ब्याज जब कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति को निश्चित मूलधन, निश्चित धन, निश्चित समय के लिए निश्चित दर से देता है तो वो क्या कहलाएगा? साधारण ब्याज। तो फिर चक्रवृद्धि ब्याज क्या कहलाएगा? चक्रवृद्धि ब्याज, ब्याज के ऊपर ब्याज। देखो एक्चुअल में चक्रवृद्धि ब्याज एक मॉर्टिन कॉइल की तरह होता है। देखो मच्छरों की कॉइल आपने देखा होगा, तो वो कैसी होती है? एक तो घुमावदार मतलब चक्र, वृद्धि मतलब वृद्धि होती है, और हर चक्र दूसरे चक्र से क्या होता है? बड़ा होता है। तो आप समझो चक्रवृद्धि ब्याज क्या है? ब्याज के ऊपर ब्याज। आगे समझना जरा, सवाल उठता है कि चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में क्या कोई फर्क है? तो देखते हैं जरा। यहां पर मैं लिख रहा हूं साधारण ब्याज और यहां पर मैं लिख रहा हूं चक्रवृद्धि ब्याज।
चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है, compound interest और simple interest. Compound interest mister Gorelal है, गोरेलाल और मिस्टर कालेलाल, ठीक है, दो लोग हैं। अब जरा समझना, दोनों ही कितने रुपए लेते हैं? दस हजार रुपए। कितने साल के लिए? तीन साल के लिए, और दस परसेंट पर। क्लियर है? तो दोनों ही दस हजार रुपए लेते हैं तीन वर्ष के लिए और दस परसेंट पर। हम हम देखते हैं जरा what the difference, क्या डिफरेंस आता है दोनों में, चक्रवृद्धि ब्याज से जब ब्याज ले रहे हैं और साधारण ब्याज से जब ब्याज ले रहे हैं। ध्यान से देखना, हमने दस हजार रुपए लिए, दस परसेंट कितना हो जाएगा? एक हजार। तो पहले साल में कितना हो जाएगा? ग्यारह हजार। ग्यारह हजार ब्याज नहीं हो जाएगा, ग्यारह हजार रुपए लौटेंगे, ब्याज कितना हो जाएगा? एक हजार। अगले वर्ष कितना हो जाएगा? अगेन एक हजार, साधारण ब्याज में ये कितना हो जाएगा? बारह हजार। अगले वर्ष कितना हो जाएगा? देखो अगले वर्ष कितना हो जाएगा? अगेन एक हजार, तो कितना हो जाएगा? तेरह हजार। साधारण ब्याज हमेशा किस पर लिए गए लगता है? लिए गए धन पर। बोलना पड़ेगा आपको, साधारण ब्याज किस पर लगता है? लिए गए धन पर। जबकि चक्रवृद्धि ब्याज किस पर लगता है? ब्याज के ऊपर ब्याज पर। जो ब्याज मिला है उसके ऊपर भी जो ब्याज मिलेगा वो कहलाएगा चक्रवृद्धि ब्याज। देखते हैं जरा, हमने दस हजार रुपए लिए, कितने लिए? दस हजार। एक हजार ब्याज हो गया, एक हजार क्या हो गया ब्याज, तो ये कितना हो जाएगा? ग्यारह हजार। कितना हो जाएगा? ग्यारह हजार। अब दस परसेंट किस पर लगेगा? ग्यारह हजार पर, तो ये कितना हो जाएगा? ग्यारह सौ। तो कितना हो जाएगा? बारह हजार सौ। कितना हो जाएगा? बारह हजार सौ। अब दस परसेंट और देखते हैं तो बारह सौ दस, अब दस परसेंट कितना होगा? बारह सौ दस। तो बारह सौ दस जब देखेंगे तो कितना हो जाएगा? तेरह, इसी का दस परसेंट लगेगा है ना, एक अंक पहले दशमलव, तो बारह सौ दस, तो तेरह हजार तीन सौ दस, तेरह हजार तीन सौ दस। ध्यान से समझना, चाहे गोरे लाल हो चाहे काले लाल हो, रुपए कितने लिए थे? दस हजार, तीन वर्ष के लिए, और दर कितनी थी? दोनों ही जगह दस परसेंट। ना तो मूलधन में फर्क था, ना दर में फर्क था, और ना ही समय में फर्क रहा। लेकिन आप देखोगे कि चक्रवृद्धि ब्याज में जब इसमें से इसको घटाओगे कितने रुपए का फायदा हो गया? तीन सौ दस रुपए का। अगर नहीं दिख रहा तो ये देखो, तीन सौ दस रुपए का, छोटा मोटा अमाउंट नहीं कहलाता तीन सौ दस रुपए का। तब जबकि ना तो दर बदली है, ना समय बदला है, ना ही मूलधन बदला है, उसके बावजूद भी तीन सौ दस रुपए का फर्क आ गया। क्लियर है? तो इसको समझना होगा और आगे बढ़ते हैं, ध्यान से समझना। क्लियर है? अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो तेजी से स्क्रीनशॉट ले लें, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट मास्टर ट्रिक है ये। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, डिलीट करता हूं। अब सवाल उठता है चक्रवृद्धि ब्याज। देखो, मैं बहुत ही जिम्मेदारी के साथ कहना चाहता हूं कि मैंने एक परसेंटेज का वीडियो बनाया है, उसका मैं पिक लगा दे रहा हूं। तो परसेंटेज का एक वो बनाया है वीडियो, आप वो जरूर देख लेना। क्लियर है? थोड़ा सा सर्च करना पड़ेगा। मैथ्स में आप जाओगे ना, मैथ्स प्लेलिस्ट में मैथ्स में आप जाओगे, ठीक, यहां पर आप देखोगे होम, किसी भी चैनल पर आप जाओगे, पहले Chhayansh लिखोगे आप, ठीक है, Chhayansh, इस तरह से आप Chhayansh लिख लिए तो आपको यहां पर मिल जाएगा होम। इसके बाजू में क्या होता है, वीडियो, ठीक है, इसके बाद होती है प्लेलिस्ट। तो प्लेलिस्ट में जब आप जाओगे तो आपको मैथ्स की प्लेलिस्ट लिखेगा, लिखा रहेगा मैथ्स प्रीवियस पेपर। तो वहां पर जब आप जाओगे उसमें क्लिक करोगे तो वहां पर आपको प्रतिशत का वीडियो मिल जाएगा। या मैं कुछ दिन बाद इसको प्रतिशत को प्रतिशत और लाभ हानि वाले चैप्टर लाभ हानि में रख दूंगा, और सिंपल इंटरेस्ट के सिंपल इंटरेस्ट और compound interest के compound interest, ताकि आपको जोड़ सर्च करने में दिक्कत ना हो। क्लियर है? चलिए शुरू करते हैं। अब जरा समझना, ध्यान से समझना तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। पहली बात जरा समझो, चक्रवृद्धि ब्याज को हम फॉर्मूला से नहीं कर सकते। फॉर्मूला आपको मैं लिख दे रहा हूं, केवल देखना बस है, है ना, समझना नहीं है ना कुछ करना है। ये जो फॉर्मूला है इससे आप चक्रवृद्धि ब्याज को सॉल्व नहीं कर सकते। देखो, मूलधन एक धन दर बटे सौ की पावर समय माइनस मूलधन, प्रिंसिपल वन प्लस रेट की पावर टाइम माइनस प्रिंसिपल। तो इससे आप सॉल्व नहीं कर सकते। सॉल्व कर भी लेंगे कुछ एक बच्चे तो समय काफी लग जाएगा। क्लियर है? तो चक्रवृद्धि ब्याज आपको ट्रिक से सीखना ही पड़ेगा। क्लियर है? सीखने से पहले आप एक चीज और सीख लो। सौ परसेंट मतलब होता है ज्यों का त्यों। सौ परसेंट मतलब होता है ज्यों का त्यों। चार सौ का सौ परसेंट चार सौ ही होगा। पचास परसेंट मतलब होता है आधा। पच्चीस परसेंट मतलब होता है आधे का आधा। दस परसेंट मतलब होता है एक अंक पहले दशमलव, और एक परसेंट मतलब होता है दो अंक पहले दशमलव। इतने ये पांच चीजें आपको पता होना चाहिए। क्लियर है? सिंपल है, एक बार सेट कर लो। मैं फिर से कह रहा हूं, अगर आपको दिक्कत हो तो परसेंटेज का एक बार चैप्टर देख लो। यही पांच चीजें सिखाई और कुछ खास नहीं है उसका उपयोग। अब जरा सीखते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन उसने लिखा मूलधन है चालीस हजार रुपए, दर है पांच प्रतिशत, समय है दो वर्ष। समय कितना है? दो वर्ष। तो जितने वर्ष हैं, कितने वर्ष हैं? दो वर्ष, तो दो डंडे खींच देंगे। क्लियर है? दो वर्ष है तो दो डंडे खींच दिए। यहां पर पांच परसेंट, यहां पर भी कितने परसेंट हो जाएगा? पांच परसेंट। क्लियर है?
दस परसेंट कितना हो जाएगा? चार हजार। तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? दस परसेंट चार हजार, तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? बोलो जल्दी से। पांच परसेंट हो जाएगा दो हजार। यहां पर भी कितना हो जाएगा? दो हजार। तो पहली लाइन में क्या निकलता है? साधारण ब्याज, दिख रहा होगा आपको। अब इसका भी पांच परसेंट ब्याज के ऊपर ब्याज, तो दूसरे साल में पहले साल का ब्याज निकलता है, तो दस परसेंट कितना होगा? दो दो सौ, तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? सौ। टोटल कितना हो जाएगा? चार हजार सौ। कितना हो जाएगा? चार हजार सौ। चलिए आगे बढ़ते हैं, समझ आ गया इतना? कितना हो जाएगा? चार हजार सौ। आगे बढ़ते हैं, ध्यान से समझना, अगला क्वेश्चन देखना। इसी को मैंने कर दिया दस परसेंट और अभी भी दो वर्ष है, तो आप क्या बता सकते हैं? कमेंट बॉक्स में लिखो फटाफट। तो यहां पर कितना हो जाएगा? देखो कई लोगों को बिना पेन चलाए हो जाएगा। दस परसेंट कितना हो जाएगा? चार हजार। अगेन कितना हो जाएगा? चार हजार। और यहां पर दस परसेंट कितना हो जाएगा? चार सौ। तो आठ हजार चार सौ कितना हो जाएगा? आठ हजार चार सौ। समझ आ रहा होगा आपको। चलिए आगे देखते हैं, बिल्कुल सिंपल है। अगर मैं इसको तीन वर्ष कर दूं, तीन वर्ष, थोड़ा चेंजेस होगा। कितने डंडे खींचेंगे? तीन। तो यहां पर एक, यहां पर दो और यहां पर मैंने खींच दिए तीन। अब चार हजार का दस परसेंट कितना, सॉरी चालीस हजार का दस परसेंट कितना हो जाएगा? चार हजार। अगेन कितना हो जाएगा? चार हजार। और अगेन कितना हो जाएगा? चार हजार। ये जो पहली लाइन है ऊपर जाकर निकलती, चालीस हजार का दस परसेंट चार हजार, चालीस हजार का दस परसेंट चार हजार, चालीस हजार का दस परसेंट चार हजार। क्लियर है? अब चालीस हजार का दस परसेंट कितना हो जाएगा? चार सौ। दूसरे साल में पहले साल का ब्याज निकलता है, बोलो मेरे साथ, दूसरे साल में किसका निकलता है? पहले साल का। फिर तीसरे साल में पहले दूसरे साल का ब्याज निकलेगा, तीसरे साल में पहले दूसरे साल का, तो चार हजार का दस परसेंट कितना हो जाएगा? चार सौ। अगेन कितना हो जाएगा? चार सौ। ठीक है, एक दो तीन का निकलेगा, तो दो का निकल चुका है, अभी इसका और बचा है, तो दस परसेंट कितना हो जाएगा? चालीस। कितना हो जाएगा? चालीस। समझ नहीं आया? अगले क्वेश्चन में फिर समझने की कोशिश करना, कोई दिक्कत नहीं, ध्यान से समझना। चार एकम चार, चार दुनिया चार तिरी बारह हजार, चार एकम चार, चार दुनिया चार तिरी बारह सौ, और ये कितना हो जाएगा? चालीस। तो तेरह हजार दो सौ चालीस, तेरह हजार दो सौ चालीस। अगर नहीं समझ में आया है तो फिर समझना, फिर से देखो, ध्यान से समझना, फिर से देखना जरा ध्यान से। अगर नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, हम बीस हजार कर देते हैं, बीस हजार दस परसेंट तीन वर्ष। जो जिनको समझ में आ गया है आंसर निकालो और कमेंट बॉक्स में लिख दो, ठीक है। तो दो हजार दस परसेंट कितना हो जाएगा, अगेन दो हजार, अगेन दो हजार, अगेन दो हजार, दस परसेंट कितना हो जाएगा दो सौ, अगेन कितना हो जाएगा दो सौ, अगेन कितना हो जाएगा दो सौ, अगेन दस परसेंट। तीसरे साल में पहले दूसरे साल का ब्याज निकलता है तो दस परसेंट कितना हो जाएगा बीस, तो ये कितना हो जाएगा छह हजार, दो हजार दो हजार दो हजार कितना हो जाएगा छह हजार, दो सौ दो सौ छह सौ, और ये कितना हो जाएगा बीस। तो टोटल ये जोड़ना पड़ता है तो कितना हो जाएगा छह हजार छह सौ बीस। अब आपको समझ में आ गया है, ऐसा मुझे पूर्ण यकीन है। फिर भी अगर आपको थोड़ा बहुत भी संकट हो तो आप जुड़े रहो, बस समझने की कोशिश करो। क्लियर है? धीरे धीरे चीजें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। क्योंकि हर बार कितने परसेंट निकालना है दस परसेंट, कितने परसेंट निकालना है दस परसेंट। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखना जरा, ध्यान से देखते जाना तो चीजें समझ में आती जाएंगी। अब मैंने क्वेश्चन में चेंज किया, ध्यान से देखना मैंने क्या चेंज किया। मैंने यहां पर लिख दिया दो वर्ष छह माह। अब जरा आंखें खोलकर देखना, अब यहां से इंपॉर्टेंट है, धीरे धीरे सीखना, ध्यान से सीखना, क्योंकि अभी चीजें चल रही हैं। इसके बाद क्या है, छह माही, फिर दर तिमाही, तो काफी लंबा सफर है। आप बिल्कुल धीरे धीरे चीजें सीखते जाओ, आपको मजा आता जाएगा। चलो ध्यान से देखो, कितने साल है, तीन साल, तो एक साल, दो साल और तीन साल, दस परसेंट, दस परसेंट और ये कितना आ जाएगा पांच परसेंट। तीसरे साल पांच परसेंट दर लगेगी, क्योंकि तीसरे साल केवल छह माह ही दिया है। समझ आया? पिछले साल पिछले क्वेश्चन में क्या था दस परसेंट ही, लेकिन इस क्वेश्चन में कितना है पांच परसेंट, क्योंकि तीसरे साल जो दर है वो आधी लगेगी, क्योंकि समय आधा है। इस लाइन को मैं रिपीट करूंगा जब समय निकालेंगे, मैं कहूंगा चूंकि दर आधी दी है इसलिए समय क्या हो जाएगा आधा। समझने की कोशिश करना, धीरे धीरे देखते हैं जरा। अब तक आपने नहीं देखा कि यहां पर कोई लाइन खींची थी, लेकिन अब मैं यहां पर लाइन खींच रहा हूं, क्योंकि यहां पर जो भी घटना घटित होगी वो पांच परसेंट पर घटित होगी। फिर से बोल रहा हूं, यहां पर जो भी घटना घटित होगी वो पांच परसेंट पर घटित होगी। क्लियर है? चलिए शुरू करते हैं आगे, ध्यान से देखो।
बीस हजार का दस परसेंट कितना हो जाएगा? दो हजार। कितना हो जाएगा? दो हजार। क्लियर है? और ये कितना हो जाएगा? बीस हजार का पांच परसेंट कितना हो जाएगा? एक हजार। क्यों? दस परसेंट जब दो हजार है तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? एक हजार। अब दूसरे साल में पहले साल का ब्याज निकलता है तो दो हजार का दस परसेंट कितना हो जाएगा? दो सौ। कितना हो जाएगा? दो सौ। अब तीसरे साल में पहले दूसरे साल का ब्याज निकलता है, तीसरे साल में पहले दूसरे साल का ब्याज निकलता है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले पांच परसेंट कितना हो जाएगा? दस परसेंट कितना है? दो सौ, तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? सौ। सेट करना, दस परसेंट कितना है? पांच परसेंट पर निकलना है। दस परसेंट कितना है? दो सौ, तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? सौ। दस परसेंट कितना है? बीस, तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? दस। कितना हो जाएगा? दस। तो दो एकम दो, दो दूनी चार और एक पांच हजार, दो सौ, चार सौ, चार सौ दस, पांच हजार चार सौ दस, पांच हजार चार सौ दस। क्लियर है? चलो, अगर आपको समझ नहीं आया हो तो अगला क्वेश्चन ध्यान से समझना, मैं थोड़ा सा चेंज कर रहा हूं। मैंने पूछा बीस हजार रुपए चालीस परसेंट दो वर्ष छह माह चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है। जिनको समझ आ गया है वो कॉपी में करना चालू करो, क्लियर है? और जिनको समझ नहीं आया है वो सामने देखते रहना, ध्यान से देखना, जरा ध्यान से देखना। दो वर्ष छह माह ही दिया है तो पहली साल पूरी पूरी तो दर भी पूरी पूरी, दूसरी साल पूरी पूरी तो दर भी पूरी पूरी, तीसरी साल आधी है तो दर भी कैसी हो जाएगी? आधी, मतलब कितने परसेंट? बीस परसेंट। कितने परसेंट हो जाएगी? बीस परसेंट। क्वेश्चन है बीस हजार रुपए चालीस परसेंट दो वर्ष छह माह का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करो। दो वर्ष छह माह का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करो। क्लियर है? चलो करना चालू करो जरा। बीस हजार रुपए लिखे, करना चालू करो आप जल्दी से। दर दी है चालीस परसेंट और समय दिया है दो वर्ष छह माह। कोशिश करो अगर बन जाए। चलो बाकी मेरे साथ देखो, खूब समय मिल गया आपको, ध्यान से देखो। दस परसेंट कितना होगा? देखो यहां पर घटना घटित होगी बीस पर, तो लाइन खींच दी। अब दस परसेंट कितना होगा बोलो जल्दी से? दो हजार, तो चालीस परसेंट कितना होगा? दो एकम दो, दो चार, दो तीन छह, दो चौके आठ हजार। अगेन यहां पर कितना हो जाएगा? आठ हजार। यहां पर कितना निकलना है? बीस परसेंट, तो चार दूनी कितना हो जाएगा? दो दूनी कितना हो जाएगा?
दो दूनी चार, चार हजार। क्लियर है? क्योंकि दस परसेंट मतलब होता है एक अंक पहले दशमलव। अब आठ हजार का चालीस परसेंट देखते हैं, आठ हजार का चालीस परसेंट देखते हैं तो दस परसेंट कितना हो जाएगा? आठ सौ, आठ चौके बत्तीस सौ, कितना हो जाएगा? आठ चौके बत्तीस सौ। अब यहां पर देखना, अब ध्यान से देखना, तीसरे साल में पहले दूसरे साल का ब्याज निकलेगा तो इसका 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 कितना, इसका तीन इसका, और तीन इसका कितने परसेंट निकलेंगे? बीस परसेंट। तो आठ दूनी सोलह सौ, आठ दूनी सोलह सौ और बत्तीस दूनी कितना होता है? चौसठ, छह सौ चालीस। अगेन देखो दस परसेंट आठ सौ तो बीस परसेंट सोलह सौ, दस परसेंट आठ सौ तो बीस परसेंट सोलह सौ, दस परसेंट तीन सौ बीस तो बीस परसेंट छह सौ चालीस। आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, आठ त्री सॉरी आठ एकम आठ दूनी सोलह, सोलह चार बीस हजार, बत्तीस सौ और सोलह दूनी बत्तीस, तो इसको हम चौसठ सौ भी लिख सकते हैं, बत्तीस सौ बत्तीस सौ, इसको डायरेक्ट लिख दें चौसठ सौ, जोड़ने में आसानी होगी। ठीक है, केवल कितना बचा है? छह सौ चालीस, जोड़ दो शून्य चार शून्य सात दो, सत्ताईस हजार चालीस, कितना होगा? सत्ताईस हजार चालीस। क्लियर है? आ गया समझ में अच्छे से? चलो ठीक, अगर आ गया तो बहुत ही अच्छी बात है। चलो देखते हैं जरा। अब थोड़ा सा मैंने चेंज और किया, थोड़ा सा मैंने चेंज और किया, मैंने दो वर्ष के लिए लिख दिया तीन माह। जल्दी से करो जिस पर बन जाए, और ना बने तो मैं बता रहा हूं, जिस पर नहीं बनेगा तो मैं उसको बताने की कोशिश कर रहा हूं, ध्यान से देखना, कोशिश करो, क्योंकि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। जल्दी से करना जरा, बहुत तेजी से, जितनी जल्दी बन जाए उतनी जल्दी करो आप। क्लियर है? जल्दी करो आप। कितना आएगा? सबसे पहली बात थोड़ी सी हेल्प कर दे रहा हूं, अच्छा करके देखना। यहां पे तो चालीस ही परसेंट रहेगा, यहां पर भी चालीस परसेंट ही रहेगा, और यहां पर जो तीसरी लाइन खिंचेगी वो कितने परसेंट पर खिंचेगी? जल्दी से बोलो। तीन माह है तो तीन बटे बारह, एक चौथाई, मतलब चालीस का गुणा करेंगे तो एक चौथाई परसेंट, तो यहां पर कितने परसेंट होगा? दस परसेंट। अब जल्दी से करके दिखा दो फटाफट, तेजी से करो जरा, जल्दी से।
आ गया सबका? चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं जरा जिनका आ गया उनके लिए बधाई और जिनके लिए नहीं आया उनके लिए समझा रहा हूं, ध्यान से देखो। दो चौके कितना हो जाएगा, यहां तो आठ ही हजार हो जाएगा, यहां भी कितना हो जाएगा आठ हजार। अब दस परसेंट कितना हो जाएगा दो हजार, दस परसेंट कितना हो जाएगा दो हजार। अब आठ परसेंट का चालीस परसेंट, तो आठ चौक बत्तीस सौ। अब यहां पर जो भी घटना घटनी कितने परसेंट पर घटनी, दस परसेंट, तो इसका दस परसेंट कितना हो जाएगा आठ सौ। ये मैंने लाइन खींच दी आठ सौ, इसका दस परसेंट आठ सौ, इसका दस परसेंट कितना हो जाएगा तीन सौ बीस, इसका दस परसेंट कितना हो जाएगा तीन सौ बीस। तो आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह और दो अठारह हजार, बत्तीस और सोलह सौ, तो यहां पर लिख दिया बत्तीस सौ और यहां पर लिख दिया सोलह सौ और यहां पर कितना लिख दिया तीन सौ बीस। इन सबको क्या कर देंगे हम, ऐड कर देंगे। क्या कर देंगे हम, ऐड कर देंगे। क्लियर है? जब इनको ऐड करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। फिर भी यदि कोई दिक्कत है, चलो थोड़ा सा और चेंज कर देता हूं। मैंने यहां पर कर दिया बीस प्रतिशत। अब करके देखो आप, ध्यान से देखना, करना चालू करते हैं। बीस हजार रुपए बीस परसेंट दो वर्ष तीन बार, तो पहले साल दर पूरी पूरी, दूसरे साल दर पूरी पूरी, तीसरा जो माह है वो तीन माह है। तीन माह मतलब होता है एक चौथाई। तीन माह मतलब क्या होता है, एक चौथाई। तो जब तीन माह मतलब एक चौथाई होगा तो दर भी एक चौथाई हो जाएगी। तो तीन माह में देखो कैसे हो जाएगा, तीन बटे बारह तो एक चौथाई हो गया, गुणा कितना कर देंगे बीस, तो चार एकम चार पंचे बीस, तो यहां पर कितने परसेंट हो जाएगा पांच परसेंट। कितने परसेंट हो जाएगा पांच परसेंट। तो अब शुरू करते हैं, दस परसेंट कितना हो जाएगा दो हजार, तो बीस परसेंट कितना हो जाएगा चार हजार। कितना हो जाएगा चार हजार। लाइन नहीं खींचना यहां पर। दस परसेंट दो हजार तो बीस परसेंट कितना हो जाएगा चार हजार। यहां पर इसका बीस परसेंट, दस परसेंट चार सौ, तो बीस परसेंट कितना हो जाएगा आठ सौ। कितना हो जाएगा आठ सौ। इसका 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 कितने परसेंट निकलेगा पांच परसेंट। आप नोटिस किया करो, ये दोनों बीस ऊपर लिखे पांच परसेंट नीचे लिखे, ताकि गलती से भी गलती ना हो जाए। क्लियर है? तो दस परसेंट कितना हो जाएगा दो हजार, तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा एक हजार।
इसका निकाला है। अब एक दो तीन का कितने परसेंट निकलेगा? पांच परसेंट। तो निकालना चालू करते हैं, कितना हो जाएगा? दस परसेंट कितना है? चार सौ। दस परसेंट कितना है? चार सौ। तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? दो सौ। दस परसेंट कितना है? चार सौ। तो पांच परसेंट दो सौ। दस परसेंट कितना है? अस्सी। तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? चालीस। पांच परसेंट कितना हो जाएगा? चालीस। तो चार एकम चार, चार दूनी आठ, आठ और एक नौ हजार, आठ एकम आठ, आठ और दो दस, दस दो बारह सौ, और चालीस और ऐड कर लेंगे तो ये हो जाएगा दस हजार दो सौ चालीस, दस हजार दो सौ चालीस आंसर। क्लियर है? आ जाएगा समझ में, बन जाएगा। चलो और थोड़ा देखते हैं, और थोड़ा देखते हैं, ध्यान से देखना, ध्यान से समझना आगे का, अगर ना समझ में आए तो पूछना, ध्यान से देखना जरा। चलिए, तो जो क्वेश्चन में कह रहा था कि एक साल में हो सकता है वो दो साल में भी हो सकता है, P R T C I, ध्यान से देखना जरा, थोड़ा सा नीचे हो गया ऊपर करते रहो, P R T S I C I sorry माफ कीजिए सी आई, compound interest देख रहे हैं। अब मैं आपसे ये कह रहा हूं बीस हजार, बीस नहीं, मैं कह रहा हूं आठ हजार रुपए, ठीक, आठ हजार रुपए रखें, दर रखी मैंने दस परसेंट और समय रखा एक वर्ष छह माह, एक वर्ष छह माह, समझना ही पड़ेगा, ध्यान से देखना। पहली साल पूरी पूरी तो दर भी कितनी हो जाएगी? पूरी पूरी, मतलब दस परसेंट। दूसरी साल केवल छह माह की है, छह माह की है तो यहां पर दर कितनी हो जाएगी? पांच परसेंट। कितने परसेंट हो जाएगी? पांच परसेंट। अब जरा ध्यान से समझना, दस परसेंट कितना हो जाएगा? आठ हजार। दस परसेंट कितना हो जाएगा? आठ हजार। तो पांच परसेंट देखना होगा कि पांच परसेंट कितना होगा, तो पांच परसेंट कितना होगा समझने की कोशिश करना। दस परसेंट कितना है? आठ सौ है, तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? चार सौ। कितना हो जाएगा? चार सौ। अब दूसरे साल में पहले साल का ब्याज निकलता है, दूसरे साल में किसका निकलता है? पहले साल का। तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? दस परसेंट अस्सी, तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? चालीस। तो ये कितना हो जाएगा? बारह सौ चालीस। आ रहा है समझ में कि नहीं आ रहा है? बारह सौ चालीस। चलो और थोड़ा चेंजेस करते हैं, ध्यान से देखना, नहीं समझ में आया एक और क्वेश्चन देखो। मैंने इसको थोड़ा सा और ज्यादा चेंज कर दिया, मैंने लिखा एक वर्ष तीन माह, एक वर्ष तीन माह, ध्यान से देखना, अब ध्यान से समझना, पहले साल दर कितनी लगेगी? बीस परसेंट। दूसरे साल दर कितनी लगेगी? दूसरे साल तीन तीन माह है तो एक तीन बटे कितना कर देंगे? बारह, तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, एक बटे चार कितना आ जाएगा? बीस परसेंट, चार एकम चार, चार पंचे बीस। तो यहां पर जो भी घटना घटित होगी वो कितने परसेंट पर घटित होगी? पांच परसेंट पर, यहां पर बीस परसेंट पर। तो आठ दूनी कितना हो जाएगा? सोलह सौ। दस परसेंट आठ सौ, तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? चार सौ। अब इसका निकालेंगे पांच परसेंट, तो दस परसेंट कितना हो जाएगा? एक सौ साठ, तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? अस्सी। अरे बोलो, दस परसेंट एक सौ साठ, तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? अस्सी। जोड़ देंगे सोलह सौ और चार सौ, दो हजार अस्सी। आंसर कितना आएगा? दो हजार अस्सी। देखते हैं आगे, जब दर छमाही हो, ध्यान से समझना, इसका भी काफी ज्यादा फर्क पड़ता है छमाही दर। उससे पहले मैं जो बोलने वाला हूं उसको ध्यान से सुनना। साधारण ब्याज में दर के छमाही या तिमाही होने का प्रभाव नहीं पड़ता, जबकि compound interest में रेट के सिक्स मंथली और थर्ड मंथली होने का सीधा इफेक्ट पड़ता है। तो इसको ध्यान से समझना, आखिर compound interest में क्या फर्क पड़ता है सिक्स मंथली और थर्ड मंथली रेट से। देखो ध्यान से समझना, जब दर छमाही हो, क्वेश्चन कैसा आता है, जैसे वो कहेगा चालीस हजार रुपए, दर कहेगा बीस प्रतिशत, समय कहेगा वो एक वर्ष, और वो कह देगा, और इसके बाद कहेगा दर जब छमाही रूप से संयोजित हो। समझना, एक्चुअल में एक साल में कितनी छमाही होती है? दो। तो कितनी किस्त बनेगी एक साल में? दो। तो डंडे कितने खींचेंगे? दो। समझ आ गया? डंडे कितने खींचेंगे? दो। किस कारण से? एक वर्ष में दो छमाही, इस कारण से डंडे दो खींचेंगे। अब दर बीस बीस परसेंट नहीं लगेगी, अगर बीस बीस परसेंट लगेगी ना तो ये दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज निकल आएगा, हमें केवल एक साल का निकालना है। तो दर भी क्या हो जाएगी? आधी। दर भी क्या हो जाएगी? आधी। तो दस परसेंट और दस परसेंट, क्लियर है? जब दस परसेंट निकालेंगे तो चार हजार का दस परसेंट कितना हो जाएगा? क्या आप बता सकते हैं चार हजार का दस परसेंट कितना हो जाएगा? सॉरी, चालीस हजार का दस परसेंट कितना हो जाएगा? चार हजार। और यहां पर भी कितना हो जाएगा? चार हजार। और यहां पर चार हजार का दस परसेंट कितना हो जाएगा? चार सौ। तो आंसर कितना आएगा? आठ हजार, सॉरी चौरासी सौ, आठ हजार चार सौ। समझने की कोशिश करो, अगर नहीं समझ पाए तो एक और क्वेश्चन देखो। मैंने मूलधन लिखा, पच्चीस सौ। कितना लिखा? पच्चीस सौ। अब ध्यान से देखो, बाकी सब ज्यों का त्यों, तो यहां पर कितने परसेंट हो जाएगा? दस परसेंट, और यहां पर कितने परसेंट हो जाएगा? दस परसेंट। तो पच्चीस सौ का दस परसेंट कितना हो जाएगा? ढाई सौ। अगेन कितना हो जाएगा? ढाई सौ। दस परसेंट का दस परसेंट कितना हो जाएगा? पच्चीस हो जाएगा। तो ये कितना आ जाएगा? दो पांच सौ पच्चीस, क्योंकि ढाई सौ ढाई सौ पांच सौ और ये पच्चीस, पांच सौ पच्चीस, ये चक्रवृद्धि ब्याज आ जाएगा। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगी सारी चीजें। आगे बढ़ते हैं, ध्यान से समझना यार। इसी क्वेश्चन में मैंने कहा एक वर्ष छह माह, क्या बोल दिया मैंने? एक वर्ष छह माह। समझो जरा, जब एक वर्ष छह माह है और क्वेश्चन उसी तरह से है तो डंडे कितने खींचेंगे? तीन। तो यहां पर हम खींचेंगे एक दो तीन, क्योंकि ये डेढ़ साल लिखा है, एक बार छह माह, एक साल में दो किस्तें और छह माह में एक किस्त आ जाएगी। दर कितनी लगेगी? तो यार दर तो दस ही परसेंट लगेगी, छह माही है तो दर आधी हो रही है, तिमाही है तो दर आधी की आधी हो जाएगी। क्लियर है? चलो देखते हैं जरा, दस परसेंट कितना हो जाएगा? दो सौ पचास, अगेन दस परसेंट दो सौ पचास, अगेन दस परसेंट दो सौ पचास। अब दो सौ पचास का दस परसेंट देखेंगे तो कितना आ जाएगा? पच्चीस। कितना आ जाएगा? पच्चीस। अब इसका कितनी बार दस परसेंट देखना है? एक दो तीन बार। तो इसका दस परसेंट कितना हो जाएगा? पच्चीस। इसका दस परसेंट कितना हो जाएगा? पच्चीस। और इसका दस परसेंट कितना हो जाएगा? Two point five. Rules तो वही रहेंगे ना। अब जोड़ देते हैं तो ये कितने हो जाएंगे? साढ़े सात सौ। ये कितने हो जाएंगे? पिचहत्तर। और ये कितने हो जाएंगे? Two point five. तो टोटल कितने हो जाएंगे? अगर जोड़ेंगे आप इसको तो यहां पर आप जब जोड़ेंगे तो हो जाएगा आठ सौ सत्ताईस दशमलव पांच, आठ सौ सत्ताईस दशमलव पांच। क्लियर है? तो आपको इतनी चीजें समझ में आ गई होगी। क्लियर है? जोड़ने का भी एक तरीका होता है, पहले आप पचास दे दो तो ये हो जाता है पूरा आठ सौ, यहाँ पे पच्चीस बचे तो पच्चीस और दो सत्ताईस दशमलव पांच, तो आठ सौ सत्ताईस दशमलव पांच। ऐसे भी आप ओरल भी जोड़ सकते हो। उम्मीद है आपको सारी चीजें समझ आ रही होंगी। एक और क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है नौ हजार रुपए या नौ सौ करते रहे, बहुत नौ हजार रुपए, नौ सौ रुपए दस प्रतिशत। क्या बोला मैंने? नौ सौ रुपए दस प्रतिशत। क्लियर है? तो अब देखते हैं जरा कितने वर्ष खींचेगा? तीन। तो एक दो तीन, और तीनों वर्ष कितने परसेंट निकलेगा? पांच परसेंट, पांच परसेंट, पांच परसेंट और पांच परसेंट। तो दस परसेंट कितना है? नब्बे। तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा? पैंतालीस। अगेन कितना हो जाएगा? पैंतालीस। अगेन कितना हो जाएगा? पैंतालीस।
क्लियर है? अब इसका भी पांच परसेंट निकालना है, इस कितनी, इसका पांच परसेंट तो दस परसेंट कितना हो जाएगा साढ़े चार, दस परसेंट कितना हो जाएगा साढ़े चार, तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा two point four two five. साढ़े चार का आधा दो रुपए चौवन्नी तो होगा, चार रुपए पचास। अब इसका एक दो तीन का पांच परसेंट निकालना तो दस परसेंट साढ़े चार, तो पांच परसेंट कितना हो जाएगा टू पॉइंट टू फाइव, दस परसेंट साढ़े चार तो पांच percent two point two five, दस परसेंट देखते हैं, दस परसेंट हो जाएगा पॉइंट टू टू फाइव। एक अंक पहले दशमलव लगाओगे ना तो पॉइंट टू टू फाइव। अब इसका आधा करोगे, जब आप इसका आधा कर रहे होगे ना तो इसका आधा कितना आएगा, क्या आप बता सकते हो? आधा करोगे तो कितना आएगा, दो एकम दो, दो एकम दो, दो दूनी चार, ले रहे दो दूनी चार। इसके बाद कितना आ जाएगा बोलो जरा, यहां पर जब आप आधा करोगे तो दो दूनी चार, यहां पर दो पंचे दस, इस तरह से आ जाएगा। कितने अंक पहले दशमलव था, तीन अंक पहले, तो आ जाएगा point one one two five, point one one. अगर नहीं दिख रहा है तो इसको थोड़ा सा ऊपर रख दे रहा हूं मैं, two point two five, two point two five, यहाँ पे आएगा point one one two five. Clear है? उम्मीद है आपको समझ आ रहा होगा। अब जोड़ना चालू करते हैं, पैंतालीस पैंतालीस कितना हो जाएगा एक सौ पैंतीस। अब ये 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 दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तीन छह, छह रुपए पचहत्तर पैसे और दशमलव एक एक दो पांच, तो पांच दो छह आठ दशमलव छह पांच ग्यारह एक एक चार एक, एक सौ इकतालीस दशमलव आठ छह दो पांच, एक सौ इकतालीस दशमलव आठ छह दो पांच। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। दशमलव से डरना नहीं होता यार, दशमलव से क्या डरोगे आप, है ना। केवल आपको फोकस करना है कि आखिर मेथड क्या है, है ना। बहुत ज्यादा फोकस रखना होगा, क्लास नहीं, क्लास पे थोड़ा सा फोकस ज्यादा होता है। क्लास में हम होते हैं, क्लास होता है, क्लासरूम होता है, क्लासरूम के जस्ट सामने हम, जस्ट सामने आप होते हो, उस समय फोकस। अब ये आप मोबाइल पकड़े हो तो मोबाइल में स्क्रीन पर अगर थोड़ी भी नजर इधर उधर हुई तो आपको गद्दा देखेगा, क्योंकि आप उसी पर बैठे हो। क्लियर है? गद्दे के वो फूल देखेंगे जिस पर आप गद्दे पर बैठे हो, तो ये सारी चीजें देखेंगे। क्लियर है? अच्छा होता है अगर आप टेबल पर बैठे हैं, जब भी पढ़ाई को लेकर मोबाइल देख रहे हो, कुर्सी पर बैठे हैं, जो भी हो उस पर बैठे, मतलब ऐसी चीजों पर बैठे, गद्दे पर तो बैठो आराम से, कोई बात नहीं। आगे बढ़ते हैं।
चलो, उम्मीद है इतनी बात आ गई होगी समझ में। अब जरा समझो, जब दर छह माही हो रही है तो दर तिमाही भी होगी, होगी कि नहीं होगी? तो अब देखते हैं जब दर तिमाही हो, तिमाही समझने की कोशिश करना क्योंकि ये सवाल है, चक्रवृद्धि ब्याज है, छोटा मोटा चैप्टर नहीं। मूलधन मैंने लिखा आठ हजार रुपए, बहुत ही शानदार तरीके से आठ हजार रुपए लिख दिए। दर मैंने लिखी बीस नहीं चालीस प्रतिशत कर दी, पहला क्वेश्चन है। समय लिखा नौ माह लिख दिया, कितना लिख दिया? नौ माह। तिमाही दर है, कैसी दर है? तिमाही। तो एक वर्ष में कितनी तिमाही होती है? चार। तो नौ माह में कितनी तिमाही होगी? केवल तीन, क्योंकि छह माह में दो, तीन माह में एक। तो नौ माह में कितनी तिमाही होगी? तीन। मतलब डंडे कितने खींचेंगे? तीन। छह माही दर में क्या हो रहा था? आधा हो रही थी कि नहीं? छह माही दर में दर कैसी हो रही थी? आधी। तो तिमाही दर में दर कैसी हो जाएगी? एक चौथाई, वन फोर्थ। कैसी हो जाएगी? एक चौथाई, वन फोर्थ। तो देखते हैं जरा, यहां पर एक चौथाई जब करोगे तो दस परसेंट, दस परसेंट और दस परसेंट। अब आठ हजार का दस परसेंट कितना हो जाएगा? आठ सौ। अगेन कितना हो जाएगा? आठ सौ। अगेन कितना हो जाएगा? आठ सौ। दस परसेंट निकल आया। अब जरा समझो, ये जो चालीस परसेंट है ये साल भर का है। नौ माह में कितने परसेंट लगेगी? तीस परसेंट तक। छह माह में कितनी लगेगी? बीस परसेंट तक। इस वजह से तीन डंडे खींचे, ठीक है। पूरी दर तब लगती है जब साल पूरी हो जाए। साल ही पूरी नहीं हो पाई तो चालीस परसेंट कैसे लग जाएगा? तीस ही परसेंट लगेगा। अब यहां पर देखो, ब्याज के ऊपर ब्याज, तो आठ आठ सौ का दस परसेंट कितना हो जाएगा? अस्सी। अब एक दो तीन का दस परसेंट, दस परसेंट कितना हो जाएगा? अस्सी। अगेन कितना हो जाएगा? अस्सी। और दस परसेंट कितना हो जाएगा? आठ। आठ एक आठ आठ दूनी सोलह, आठ थ्री चौबीस सौ। आठ एक आठ दूनी सोलह, आठ थ्री चौबीस, आठ एकम आठ, तो छब्बीस सौ अड़तालीस, छब्बीस सौ अड़तालीस। क्लियर है? आ गया समझ में? श्योर। और देखते हैं अगर नहीं आया होगा समझ में, और देखते हैं। जैसे मैंने क्वेश्चन दिया, मैंने कहा क्वेश्चन है पैंतालीस सौ रुपए, ठीक, दर दे दी अस्सी प्रतिशत, समय दे दिया छह माह और तिमाही दर दे दी। तो चूंकि छह माह का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है तो दर क्या हो जाएगी? केवल दो डंडे खींचेंगे और यहां पर कितना हो जाएगा? छह माह दर एक तिहाई हो जाएगी, तो कितनी हो जाएगी? आधी की आधी, मतलब बीस परसेंट, और कितनी लगेगी? बीस परसेंट। ध्यान रखना, थोड़ी सी भी सावधानी हटेगी बहुत बेकार हश्र हो जाएगा चक्रवृद्धि ब्याज है।
बहुत बेकार। और भी हम चक्रवृद्धि ब्याज निकालना सीख रहे हैं, केवल चक्रवृद्धि ब्याज, उसके बाद कुछ और सीखेंगे। क्लियर है? चलो आगे देखते हैं। अब बीस परसेंट कितना हो जाएगा? नौ सौ। चार सौ पचास कितने परसेंट है? दस परसेंट, तो बीस परसेंट नौ सौ। यहां पर भी बीस परसेंट कितना हो जाएगा? नौ सौ। यहां पर दस परसेंट नब्बे, तो बीस परसेंट कितना हो जाएगा? एक सौ अस्सी। तो आठ दो नौ दूनी अठारह, अठारह सौ और एक सौ अस्सी कितना हो जाएगा? उन्नीस सौ अस्सी। कितना हो जाएगा? उन्नीस सौ अस्सी। खत्म। क्लियर है? चलो आगे देखते हैं। तो लगभग हर टाइप के मैंने अभी तक चक्रवृद्धि ब्याज निकालना सिखाया। पहले वार्षिक में, फिर वार्षिक में भी जैसे साढ़े दो साल हो, साढ़े एक साल हो, मतलब डेढ़ साल, ढाई साल, इस तरह का ब्याज निकालना सिखाया। फिर उसके बाद छह माही का सिखाया और फिर तिमाही का ब्याज मैंने सिखा दिया है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे कुछ एक सवाल देखते हैं जिसमें मैं आपसे ये कहूंगा कि आप पर वो सवाल बन जाए। सबसे पहले एक सवाल ऐसा कर लेते हैं जिसमें आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि ये कितनी बड़ी मेथड है इस चैप्टर में। ठीक है, क्वेश्चन मैं बता रहा हूं किस तरह से। मैं कहूं अस्सी हजार रुपए का धन, अस्सी हजार रुपए का धन दस प्रतिशत ब्याज तीन वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज की दर से उधार लिया गया। पहले वर्ष दर दस परसेंट रखी गई, दूसरे वर्ष दर दस चालीस तीस परसेंट कर दी गई, बीस परसेंट, और तीसरे वर्ष कितनी कर दी गई? चालीस। तो तीसरे वर्ष का ब्याज, तीसरे वर्ष का ब्याज कितना होगा? कितना शानदार क्वेश्चन है। सीधे तीसरे वर्ष का ब्याज निकालना, केवल तीसरे वर्ष का सेट करना। अब जितनी क्लास अब तक पढ़ी है वो सारी यूज हो जाएगी, सारी। पहले साल क्या रहेगी? दस परसेंट, दूसरे साल क्या रहेगी? बीस परसेंट, और तीसरे साल क्या रहेगी? चालीस परसेंट रहेगी दर। तो दस परसेंट कितना हो जाएगा? आठ हजार। बीस परसेंट कितना हो जाएगा? सोलह हजार। चालीस परसेंट आठ चौके बत्तीस हजार। यहां पर जो भी घटना घटित होगी बीस, अब देखो जरा यहां पर भी लाइन खिंच गई, यहां पर भी, क्योंकि हर एक लाइन अलग अलग है। पहले साल दस परसेंट, दूसरे साल बीस परसेंट और तीसरे साल चालीस परसेंट है। और तीसरे साल का ब्याज, मतलब इसको हमें ऐड करना, जिस पे बन जाए करना चालू कर देना। तो यहां पर बीस परसेंट कितना हो जाएगा? सोलह सौ। दस परसेंट आठ हजार, तो बीस परसेंट सॉरी दस परसेंट आठ सौ, तो बीस परसेंट सोलह सौ। इसका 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 कितने परसेंट निकालोगे? चालीस परसेंट। तो आठ चौके बत्तीस सौ, सोलह चौके चौसठ सौ, क्लियर है? दो शून्य खींचते जाएंगे। और यहां पर सोलह चौके छह सौ चालीस, दस अंक पहले, एक अंक पहले दशमलव लगना है क्योंकि अब केवल किसको जोड़ना है, इस पूरे पोर्शन को, बाकी को नहीं जोड़ना है। तो बत्तीस हजार, बत्तीस हजार, बत्तीस सौ, चौसठ सौ और छह सौ चालीस जोड़ना चालू करते हैं। शून्य चार आठ दो दस, दस दो बारह, एक छह दस दो बारह एक, बयालीस हजार दो सौ चालीस आंसर। केवल तीसरे साल का, दूसरे साल का पूछता तो इसको जोड़ते तो सत्रह हजार छह सौ, पहले साल में आठ हजार, लेकिन उसने केवल तीसरे साल का पूछा है तो केवल तीसरे साल का ही हम जोड़कर निकाल देंगे। क्लियर है? आ गया समझ में? चलो अब देखते हैं कुछ एक अन्य सवाल, ठीक, निकालते जाए। अब हम निकालते हैं वर्ष निकालना, इसी क्वेश्चन से वर्ष निकालना। अब आप कुछ भी निकाल सकते हो, बशर्ते आप पहले पार्ट में मजबूत रहोगे तो आप बिना पेन चलाए सारी चीजें निकाल लोगे। तो अब हम सवाल करना चालू करते हैं। क्लियर है? हम मूलधन निकालना सीखते हैं। अब वो कंडीशन आ चुकी है जहां पर आपको पेन नहीं चलाना चाहिए। क्लियर है? शुरुआत करते हैं। जैसे मान के चलो क्वेश्चन मैंने दिया, क्वेश्चन में देख ले रहा हूं क्या लिखा है। क्वेश्चन है मूलधन आपको ज्ञात करना है, दर दी है तीस प्रतिशत, छमाही भी वो दे सकता है, ठीक, छमाही दर दे दी, और समय दे दिया है एक वर्ष, और सी आई दे देता है उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ पैंतीस, ऑप्शन भी दे दे रहे हैं, ठीक। ये क्वेश्चन इस तरह से आ जाता है। ऑप्शन क्या क्या दिए हैं? ऑप्शन है पांच हजार, छह हजार, सात हजार, आठ हजार। क्वेश्चन पढ़ता हूं, वह धन ज्ञात करो जो तीस परसेंट वार्षिक दर से एक वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज उन्नीस सौ पैंतीस होगा, जबकि ब्याज छमाही रूप से संयोजित हो। क्लियर है? अब जरा समझो, जैसे ही उसने एक वर्ष कहा मतलब हमारे पैर बंद गए, डंडे कितने खींचना है? दो। डंडे कितना खींचना है? दो, कोई उसमें शक नहीं। दर कितनी है? तीस परसेंट, मतलब दो साल में कितनी लगेगी? पंद्रह परसेंट और पंद्रह परसेंट। क्लियर है? पंद्रह परसेंट और पंद्रह परसेंट। अब जरा समझना, आप किसी भी चीज का पंद्रह परसेंट निकालो, भूख कितने की है? उन्नीस सौ पैंतीस, दो साल से ज्यादा जा नहीं सकते। हम मान के चल रहे हैं आंसर पांच हजार है, पांच हजार का दस परसेंट पांच सौ और ये हो जाएगा साढ़े सात सौ, साढ़े सात सौ इधर, साढ़े सात सौ इधर, कितने हो गए? पंद्रह सौ।
यहां पर कोई भी, अब यहां पर भी साढ़े सात सौ का भी कितने परसेंट निकलना है, पंद्रह परसेंट। तो यहां पर इतनी बड़ी चीज नहीं निकल आएगी कि वो आपको उन्नीस सौ पैंतीस तक ले जाए, मतलब तुम मेरे आंसर नहीं हो। किसके पास जाओगे, छह हजार के पास। किसके पास जाओगे, छह हजार के पास पहुंच गए। अब आशा सी लगी, पंद्रह परसेंट कितना हो जाएगा भैया, नौ सौ हो जाएगा। यहां पर पंद्रह परसेंट कितना हो जाएगा, नौ सौ। अब यहां पर भी पंद्रह परसेंट निकाल लेते हैं, कितने परसेंट निकाल लेते हैं, पंद्रह परसेंट। क्लियर है? तो दस परसेंट कितना हो जाएगा, नब्बे। और यहां पर जैसे ही आपने पंद्रह परसेंट निकाला तो आपने देखा कि इकाई में क्या मिल गया है, पांच और पैंतीस भी मिल गया है, मतलब तुम ही मेरे आंसर हो गए, जोड़ने पर भी आंसर आ रहा है। तो आंसर कितना आएगा, छह हजार। मतलब क्या करने वाले हैं बाकी क्लास में, पिछली क्लास में जितना हम पढ़ चुके हैं अब केवल और केवल हम उसमें मान रखने वाले हैं, that's it, खत्म। क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, एक आध और मूलधन निकालना देखते हैं। ठीक, अब मूलधन ज्ञात करना है, ऑप्शन है आपके, ऑप्शन पहले दे दे रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं। क्लियर है? अब ज्यादा समय नहीं लगना चाहिए। पी आपको ज्ञात करना है, दर दी है आपको चालीस परसेंट, ये भी छमाही दी, छमाही दी हो तिमाही दी हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, समय दिया है, चलो इस बार छमाही नहीं लेते हैं, है ना, छमाही नहीं लेते हैं, दर कर देते हैं बीस परसेंट। ठीक, समय कर देते हैं एक वर्ष छह माह, क्या गड़बड़ तो नहीं हो जाएगा, नहीं, समय कर देते हैं तीन वर्ष। और सी आई दे देते हैं आपको, सी आई दे देते हैं सतासी सौ छत्तीस। अब देखो जरा फिर से देखना जरा, जैसे ही उसने तीन वर्ष कहा डंडे कितने खिंच जाएंगे, तीन। बिल्कुल ध्यान से समझना, सॉल्यूशन में ज्यादा समय नहीं लगेगा जितना क्वेश्चन लिखने में समय लगा रहा हूं। अब दर कितने परसेंट है, बीस परसेंट। दर कितने परसेंट है, बीस परसेंट, तो बीस बीस परसेंट यहां पर रख लेंगे। अब यहां पर जो नंबर लिखे उसका बीस परसेंट निकालना, वो कितनी है, आठ हजार सात सौ छत्तीस की। निकालना चालू किया, ग्यारह हजार का बीस परसेंट कितना हो जाएगा, बाईस सौ, बाईस सौ, बाईस सौ। पहली लाइन में कहां पर आ गए, छियासठ सौ पर। कितने पर आ गए, छियासठ सौ पर। क्लियर है? छियासठ सौ पर जैसे ही आ गए तो यहां पर जैसे ही हम पहुंचे तो यहां पर हमने छियासठ सौ का बीस परसेंट निकाला तो लगभग तीन सौ समथिंग आ गया, या छियासठ सौ का बारह सौ समथिंग, तो छह एकम छह, छह तीन छह, बाईस, छियासठ सौ पे पहुंच गए थे। अब आप यहां पर भी देखोगे तो आप उस नंबर पे सतासी सौ पे नहीं पहुंच पा रहे, क्योंकि छियासठ सौ का जैसे ही आपने बीस परसेंट निकाला तो छह दूनी बारह, ठीक है, बारह सौ मतलब तेरह सौ बीस, तो तेरह सौ बीस तेरह सौ बीस, तो उस नंबर पे नहीं पहुंच पा रहे, आठ हजार पे नहीं पहुंच पा रहे आप, मतलब तुम मेरे आंसर नहीं हो। तो किसके पास जाओगे, किसका दरवाजा खटखटाओगे? तो अब आप पहुंचोगे बारह हजार के पास। किसके पास पहुंचोगे? बारह हजार के। बारह हजार का बीस परसेंट कितना हो जाएगा? चौबीस सौ। अगेन कितना हो जाएगा? चौबीस सौ। अगेन कितना हो जाएगा? चौबीस सौ। अब बीस परसेंट देखेंगे तो कितना हो जाएगा? चार सौ अस्सी। अब उम्मीद जगी, अब उम्मीद जगी कि शायद हो सकता है, क्योंकि यहां पर भी कितना आएगा? चार सौ अस्सी, यहां पर भी कितना आएगा? चार सौ अस्सी। और मैं तो कह रहा हूं इसका देख लो बीस परसेंट कितना हो, अठारह दूनी कितना हो, इसका बीस परसेंट देखोगे तो अड़तालीस दूनी कितना हो जाएगा? छियानवे। अड़तालीस दूनी कितना हो जाएगा? छियानवे। बाकी सब जगह देखोगे जीरो है, इकाई में कितना मिल रहा है? छह। अब देखो मैं क्या कहना चाह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि अब आप अगर इकाई भी बैलेंस कर लोगे ना तो भी आपका आंसर आराम से आ जाएगा, क्योंकि हम लगभग एक घंटे पढ़ चुके हैं। क्लियर है? ये पावर होता है ना एक्स ना फॉर्मूला। आपको दिखेगा यार तुम ही हो, तुम ही हो, मेरे आंसर तुम ही हो, खत्म। तो सेट जितना ज्यादा दिमाग सेट करके पढ़ रहे होगे उतना ज्यादा अब आपको समझ में आना लगेगा। अब अगर दिमाग सेट नहीं किया है तो एक घंटे बाद आपको फिर से पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, सीखना तो पड़ेगा, क्योंकि ऐसा कहां सीखने मिलेगा। चलो आगे बढ़ते हैं, अब कोई और क्वेश्चन करते हैं जिसमें हम दर निकालना सीखते हैं। क्लियर है? दर निकालते हैं अपन, सीखते हैं जरा दर कैसे निकालते हैं। मूलधन दिया है आपको पचास हजार, दर आपको ज्ञात करना है, समय लिखा है एक वर्ष, छमाही दर निकालना है। क्लियर है? और जो चक्रवृद्धि ब्याज है वो मिल रहा है आपको दस हजार पांच सौ, दस हजार पांच सौ। तो ऑप्शन में देख लेते हैं जरा, ऑप्शन है दस परसेंट, बीस परसेंट, चालीस परसेंट और तीस परसेंट। दस परसेंट रखकर देखते हैं तो यहां पर कितना आ जाएगा? दो वर्ष है। कितने वर्ष हैं? दो वर्ष। जैसे ही हमने दस परसेंट रखा, ध्यान से समझना है, दर वार्षिक होती है, दस परसेंट मतलब यहां पर कितना रखना पड़ेगा? पांच परसेंट। दिमाग स्थिर नहीं करोगे क्वेश्चन गलत कर जाओगे, ध्यान रखना। अगर आपने दस परसेंट दस परसेंट यहां पर रखा तो टोटल दर कितनी हो गई? बीस परसेंट। वो दर कह रहा है दस परसेंट टोटल, तो दस परसेंट की जब दर रखी तो यहां पर पांच पांच परसेंट हो जाएगा, और पांच पांच परसेंट रखेंगे तो यहां पर पच्चीस सौ पच्चीस सौ हो जाएगा। इससे हम बहुत दूर है, मतलब तुम मेरे आंसर नहीं हो, दस परसेंट आंसर गलत हो जाएगा।
तो दूसरे के पास जाएंगे बीस परसेंट के पास, तो यहां पर दो रखेंगे यहां पर इस तरह से, तो यहां पर कितना हो जाएगा दस परसेंट, यहां पर कितना हो जाएगा दस परसेंट। पांच हजार अगेन कितना हो जाएगा पांच हजार, और पांच हजार का दस परसेंट पांच सौ। आंसर कितना आ जाएगा बीस प्रतिशत। आंसर कितना आएगा बीस प्रतिशत। सावधानी हटी दुर्घटना घटी। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, एक आध और क्वेश्चन करते हैं इसी टाइप में, ठीक, दर ही निकालते हैं। अभी लंबा चैप्टर है, अभी हमें साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज के भी क्वेश्चन करना है, है ना। चलो इस वीडियो में नहीं तो अलग से वीडियो बना देंगे, देख लेंगे अगर ज्यादा लंबा हो गया होगा तो। ठीक, चलो आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगेन दर ही निकाल दो आप। क्वेश्चन मूलधन गिवन है पचास हजार, ठीक, आ, समय जो है रेट आपको फाइंड करना है, टाइम दिया है एक वर्ष छह माह, छह माही, छह माही दर है, है ना, छह माही, तो इसमें थोड़ा सा ध्यान रखना होता है। और जो ब्याज मिल रहा है वो मिल रहा है five nine three seven five. Option है, इसी तरह से ऑप्शन बना लेते हैं, दस परसेंट, बीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट, ठीक, ये ऑप्शन हो गए। अब पहली बात तो आपके पैर बंधे हैं कि चूंकि दर है तो जो भी आप दर रखोगे उसको क्या करोगे हाफ, उसको क्या करोगे आप हाफ करोगे। तो यदि आप बीस परसेंट रख रहे हो तो यहां पर कितने रख दोगे दस दस परसेंट। और आप देख पा रहे होगे कि पचास हजार का लगभग पंद्रह हजार है, मतलब तुम तो मेरे आंसर हो ही नहीं सकते, क्योंकि यहां पर जब आप रखोगे तो पांच हजार पांच हजार पांच हजार पांच हजार और इधर पे पांच सौ पांच सौ आएगा, तो तुम तो मेरे आंसर हो ही नहीं सकते। क्लियर है? क्लियर है? अब यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, निश्चित रूप से दर को बढ़ाना पड़ेगा। और हम पचास परसेंट रख ले रहे हैं, मतलब हमें यहां पर कितना निकालना पड़ेगा पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट और पच्चीस परसेंट। इतनी बात आ गई होगी समझ में। तो जब आप पहली लाइन में ही निकालते हैं तो आपको एहसास हो जाता है बारह हजार पांच सौ, बारह हजार पांच सौ, बारह हजार पांच सौ, बारह एक बारह, बारह दो चौबीस, बारह तीन छत्तीस, और यही वो संख्या हो सकती है और यहां तक पहुंचा सकती है पच्चीस परसेंट, क्योंकि चालीस परसेंट जब आप रखोगे ना तो यहां पर कितना आ जाएगा, चालीस परसेंट रखोगे, माफी में चालीस परसेंट जब आप रखोगे तो यहां पर कितना आ जाएगा, तीन भागों में काटोगे तो ये तो दशमलव में पहुंच जाएगा, तो चालीस परसेंट को तो हम रख ही नहीं सकते। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो जब आपको चालीस परसेंट रखोगे तो बीस परसेंट हो जाएगा, तो बीस परसेंट जैसे ही रखोगे, बीस परसेंट जैसे ही रखोगे तो बीस कितना हो जाएगा, दस दस दस, तो इससे आप बहुत दूर पहुंच जाओगे। क्लियर है? तो आपको ज्यादा पेन नहीं चलाना। आंसर कितना आ जाएगा पचास परसेंट। आंसर कितना आ जाएगा पचास परसेंट। ये आप कब कर पाओगे, जब आप बहुत अच्छे से समझोगे चीजों को तब आप कर पाओगे, डायरेक्ट नहीं कर पाओगे। क्लियर है? चलो और एक आध कोई क्वेश्चन देखते हैं, समय निकालना सीखते हैं। समय के क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे हर एक किताब में, है ना। एक आध और क्वेश्चन उठाते हैं, चलो देखते हैं जरा। अर्धवार्षिक रूप से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज की बारह परसेंट वार्षिक दर से पच्चीस सौ की धनराशि कितने वर्ष में अट्ठाईस हजार अट्ठाईस सौ नौ हो जाएगी? समय दिया है आपको ऑप्शन में। तो सबसे पहले तो आप ये समझ लो कि मूलधन दिया है पच्चीस सौ, दर आपको कितनी दी है, दर दी है बारह परसेंट, समय आपको फाइंड करना है, सी आई आपको दिया नहीं है, ध्यान रखना ऐसा ही सीधा हो जाएगी, मतलब मिश्रधन दिया है, मिश्रधन कितना दिया है अट्ठाईस सौ नौ, ये ध्यान रखना होगा। अगर मेरा पिछला वीडियो आपने देखा होगा साधारण ब्याज का, तो उसमें मैंने बहुत स्पष्ट तरह समझाया है कि साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में एक शब्द का फर्क होता है। अगर ब्याज दिया है तो स्पष्ट कहेगा ब्याज हो जाएगा, और ब्याज नहीं लिखा है मतलब समझ जाओ मिश्रधन, इसमें कहीं ब्याज जैसा शब्द नहीं, मतलब मिश्रधन लिखा है। तो मूलधन में से मिश्रधन घटाओगे कितना आ जाएगा ब्याज, कितना आ जाएगा तीन सौ नौ, कितना आ जाएगा तीन सौ नौ। अब हमें ये निकालना है। अब आप ध्यान से देखना, एक डंडा खींचेगा कितने परसेंट निकाल सकता है, छह परसेंट, इससे ज्यादा इसकी दम नहीं है। तो इसका छह परसेंट कितना आ जाएगा, पंद्रह एकम पंद्रह और पंद्रह दूनी सॉरी पंद्रह छक्का सॉरी पच्चीस छक्के एक सौ पचास। दूसरा डंडा खींचेगा और छह परसेंट ही निकालेगा, निकालेगा कि नहीं, छह परसेंट से ज्यादा नहीं निकाल सकता। दर कैसी है, छह माही है, दर कैसी है, छह माही है, इस कारण से पच्चीस परसेंट से ज्यादा निकाल ही नहीं सकता, आपके पैर बंधे हैं। और यहां पर भी देखोगे एक सौ, अब यहां पर आप समझ जाओगे कि तीन सौ नौ के आसपास पहुंच गए हो या छह परसेंट और निकालोगे तो आंसर कितना होगा, एक वर्ष। ध्यान रखना आंसर कितना होगा, एक वर्ष, ये भी आप ध्यान रखना। क्लियर है, ये भी आप ध्यान, अगर समझ में नहीं आ रहा तो मैं तभी रिप्लाई नहीं कर पाऊंगा आपको, है ना। आपको कमेंट में मैं रिप्लाई करूंगा या आपको मैं अलग से कमेंट बॉक्स में ही मैं आपको रिप्लाई कर पाऊंगा, ठीक, अगर समझने में कुछ दिक्कत आ रही है, ठीक। चलो छह परसेंट तो समझ आ गया आपको, फिर से देख लो जरा इसी क्वेश्चन को एक बार और। तो यहां पर चूंकि समय ज्ञात करना है तो सबसे पहले तो हमने निकाली दर, तो मूलधन निकाले, क्योंकि सर ने जब से सिखाया ब्याज सिखाया, मिश्रधन से नहीं सिखाया। अब पहला डंडा खींचेगा छह परसेंट निकालेगा क्योंकि दर छह माही है, अगर वार्षिक होती तो पहला डंडा बारह परसेंट निकालता, छह परसेंट निकाला तो एक परसेंट हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस छक्के कितना हो जाएगा डेढ़ सौ, यहां भी कितना हो जाएगा डेढ़ सौ, तो डेढ़ सौ डेढ़ सौ अब हम समझ गए तीन सौ के आसपास पहुंच गए, क्योंकि अब आप तीसरी लाइन नहीं खींच सकते हैं ना, समय आपको दिख रहा होगा ऑप्शन एक वर्ष छह डेढ़ वर्ष इस तरह से लिखा है, तो आप तीसरा डंडा खींच ही नहीं सकते, दो ही डंडों में आपका आंसर लगभग आ जाएगा। तीसरा डंडा खींचेगा तो यहां भी निकलेगा और यहां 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 भी निकलेगा, क्योंकि तीसरे साल में किसका निकलता है, पहले दूसरे साल का। तो आपको क्विक डिसीजन लेना है, आंसर कितना होगा एक वर्ष, खत्म।
क्लियर है? चलो और देखते हैं जरा। तो जितना सीखोगे उतना मजा आता रहेगा। और देखते हैं, क्वेश्चन है बारह परसेंट चक्रवृद्धि ब्याज की दर से एक लाख पच्चीस हजार की धनराशि कितने समय में एक लाख अड़तालीस हजार आठ सौ सतहत्तर हो जाएगी, जबकि ब्याज वर्ष अर्धवार्षिक रूप से संयोजित है। मूलधन दिया है एक लाख पच्चीस हजार, ठीक। दर देख लेते हैं, दर दर दिए क्या? यस, बारह परसेंट। अगेन समय की फाइंडिंग करना है, अगेन सी आई नहीं दिया है, अमाउंट दिया है। पहचानने का केवल एक ही तरीका है कि आप उस किसको किसमें से घटा दोगे, चौदह हजार चौदह अठासी सतासत्तर, और इसमें से कितना घटा दोगे, पच्चीस हजार। जब आप घटाओगे तो आपका कुछ इस तरह से आ जाएगा, आठ में से पांच जाएगा, कितना बचेगा तीन, यहां पर बचेगा तेईस हजार आठ सौ सतहत्तर, ठीक, क्योंकि ये लिखा है चौदह अट्ठासी सतहत्तर, जिनका आ जाए वो कर लेना। चलो अब अब यहां पर हमने निकाला छह परसेंट, कितना छह परसेंट निकाल सकते हैं आप, कुछ कर भी नहीं सकते। छह परसेंट, एक डंडा खींचा छह परसेंट निकाला, ठीक। और हम देखेंगे डंडे कितने खींच रहे हैं, क्योंकि ऑप्शन भी आप देखो किस तरह से लिखे हैं। ऑप्शन लिखे हैं साढ़े तीन वर्ष, डेढ़ वर्ष, ढाई वर्ष और दो वर्ष। तो जब आप निकालोगे तब आपका आंसर आ जाएगा और इस तरह से आपको करना होगा। चलिए बहुत ही बढ़िया, सही जा रहे हैं। चलो तो छह परसेंट, छह परसेंट और छह परसेंट, यहां पर हमने छह परसेंट निकाला तो एक परसेंट कितना हो जाएगा, को सोच के देखो, एक परसेंट कितना हो जाएगा बारह सौ पचास, एक परसेंट बारह सौ पचास, तो दो परसेंट पच्चीस सौ, दो परसेंट कितना हो जाएगा बारह सौ पचास, बारह सौ पचास, दो परसेंट कितना हो गया पच्चीस सौ, जब दो परसेंट पच्चीस सौ तो छह परसेंट कितना हो जाएगा पचहत्तर सौ, अगेन पचहत्तर सौ, कहां तक पहुंच गए पंद्रह हजार तक, हमें चौदह हजार तक जाना, माफ कीजिए हमें जाना है तेईस हजार तक, कहां तक जाना है तेईस, मतलब तीसरा डंडा खिंचेगा ही खिंचेगा, क्योंकि यहां पर इतनी भारी भरकम चीज नहीं निकलेगी तो वो आपको तेईस हजार पर फेंक देगी। और जैसे ही तेईस तीसरा डंडा खिंचेगा मतलब गारंटेड आंसर कितना आएगा डेढ़ वर्ष, एक वर्ष छह माह, एक वर्ष कितना आएगा छह माह। आ गया समझ में? अब इसके बाद अगली बात क्या हो सकती है, किस्त वाले सवाल आते हैं, है ना, चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के, तो उनको हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। लेकिन चूंकि ये क्लास लंबी हो गई है तो इसको यहीं पर वाइंड अप करेंगे। मिलेंगे अगली महत्वपूर्ण क्लास में। क्लियर है? यह वीडियो आप Chhayansh दीप पर देख रहे हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ना किया हो तो उसको जरूर लाइक शेयर कमेंट कर दें। एक क्वेश्चन मैं आपको छोड़े जा रहा हूं बिना ऑप्शन के, चलो ऑप्शन भी मैं दे दूंगा आपको, ये आंसर करके बताना। एक क्वेश्चन मैं दे रहा हूं आपको, एक क्वेश्चन करके दिखाओ, लिखो क्वेश्चन, मैं लिखते रहा हूं नहीं तो आप मुझे बताओ। क्लास ध्यान से देखे हो? अगर क्लास ध्यान से देखे होगे तो अब आप पे ये क्वेश्चन जरूर बन जाएगा। क्वेश्चन लिख रहा हूं, ध्यान से सुनना। नौ हजार का दस परसेंट वार्षिक दर पर, नौ हजार का दस परसेंट वार्षिक दर पर दो वर्ष चार माह का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा जबकि ब्याज वार्षिक देय हो। कठिन नहीं है, बहुत ही सरल है। ऑप्शन भी लिख दे रहा हूं, बाईस सौ पहला ऑप्शन है बाईस सौ, दूसरा ऑप्शन है बाईस सौ पचास, तीसरा ऑप्शन है बाईस सौ तिरपन और चौथा ऑप्शन है, आपको लग रहा है नहीं इनमें से कुछ भी नहीं है, आप कुछ नया निकाल रहे हो, नन ऑफ these करके देखो, बहुत ही मजा आएगा आपको क्वेश्चन। चलिए, तो ये क्वेश्चन, ये जो पूरा वीडियो है आप Chhayansh यूट्यूब पर देख रहे हैं, मैं B P Dubey हूं और आपको इसी तरह की मैथ्स की और क्लासों को जुड़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। लाइक आपने अब तक कर ही दिया होगा, इतना इंतजार नहीं कराएंगे आप, और शेयर भी कर दें अगर आप किसी को चक्रवृद्धि ब्याज सिखाना ही चाहते हैं बिना एक्स, बिना फॉर्मूले, बिना पेन चलाए। क्लियर है? तो मिलते हैं अगली महत्वपूर्ण क्लास में। अभी बची है अभी क्लासें, पता ही होगा किस वाले सवाल जिस साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज के काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं। तो उम्मीद कर रहे हैं जब हम वो वीडियो लाएंगे तो आप साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज को अच्छे से पढ़ लेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में। नमस्कार, जय हिंद।